जय हिंद। देखिए, अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर का जो दौरा था, पंजाब दौरा, और काफ़ी डिस्टर्ब रहा। इसमें कई सारे सिक्योरिटी ग्लिच भी आए थे सब। यहाँ हम लोग समझते हैं कि क्या क्या कमी हुई थी, क्या गड़बड़ी हुई थी, कौन किया था, ये सब के लिए हम लोग को बहस नहीं। इस गलती से आगे न दोहराया जाए, कहाँ कहाँ मेन जो की पॉइंट्स थे जहाँ पर इसको ध्यान रखना चाहिए था, वो उसको हम समझते हैं। देखिए, मेनली था हमारे प्राइम मिनिस्टर का पंजाब में दौरा था, जहां पर वो कई सारी योजनाओं का भी उद्घाटन करने वाले थे। ये चुनावी रैली भी थी, लेकिन कई सारे विकास की योजनाओं में भी था, कई बहुत महत्वपूर्ण योजनाएं भी थी। तो दिल्ली से ये भटिंडा गए थे बाई फ्लाइट, भटिंडा से हेलीकॉप्टर से जाना था हुसैनी वाला, फिर वहां से जाना था फिरोजपुर। हेलीकॉप्टर जो था M I seventeen V five, वही वाली जो बिपिन रावत सर का जो क्रैश हुआ था। तो हेलीकॉप्टर को पहले दो बार उड़ा के देखा गया, मौसम बहुत खराब था, तो लास्ट टाइम पे डिसीजन लिया गया कि सड़क से जाना है। सड़क से जाने था हुसैनी वाला, उसके बाद यहाँ से 25 किलोमीटर आगे फिरोजपुर। ये दोनों ही जगह जो है पाकिस्तान बॉर्डर के एकदम करीब है, लेकिन हुसैनी वाला से पहले ही फ्लाईओवर पे हमारे प्राइम मिनिस्टर का जो कॉन्वॉय था, काफिला रुक गया। अब इसको टोटल एक एक करके हम लोग समझते हैं। प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी बहुत प्राइम लेवल की होती है, सबसे बेस्ट सिक्योरिटी मानी जाती है। इनके काफिले में जितनी गाड़ियां होती है बुलेट प्रूफ होती हैं। अभी सुने होंगे सात करोड़ की एक गाड़ी है, ये बुलेट प्रूफ गाड़ी, काफी जबरदस्त गाड़ियां होती हैं। इनमें हमेशा आगे चलने पे रोड को क्लियर करा दिया जाता है। तो ये उनकी सिक्योरिटी में जो लगे होते हैं, एसपीजी होती है, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप। आप इसमें डायरेक्ट कभी नहीं जा सकते हैं, आपको आर्मी या पैरामिलिट्री फोर्स या पुलिस में बहुत बेहतरीन काम किए रहेंगे तो आपका सिलेक्शन इसमें होता है बहुत बेहतरीन ढंग के, तब आप बनते हैं SPG, special protection group. SPG दिखती है भले सूट में, लेकिन अंदर उनके पूरा बुलेट प्रूफ रहता है, हर चीज वो अंदर रखे रहते हैं। उनके पास बहुत ही लेटेस्ट हथियार होती है, पिस्टल्स होते हैं, आंख पर काला चश्मा होता है कि वो किधर देख रहे हैं पता नहीं चलता है, बुलेट प्रूफ सूट होती है, पिस्टल होता है, हर चीज से ये लैस होते हैं आधुनिक हथियारों से। प्राइम मिनिस्टर के पास तीन लेयर की सिक्योरिटी होती है। इनके सबसे पहले आसपास में जो होते हैं वो एसपीजी के कमांडो होते हैं। एसपीजी कमांडो के घेरा के बाद जो होती है वो पैरामिलिट्री के कमांडोज होते हैं, और उसके बाहर जो घेरा होता है उसमें पुलिस होती है, पुलिस के बाहर जो घेरा होता है उसमें ट्रैफिक पुलिस होती है। तो मेनली सिक्योरिटी के लिए तीन तीन लेयर की सिक्योरिटी होती है। तो आप ये समझ सकते हैं कि हमारे प्राइम मिनिस्टर के लिए कितनी जबरदस्त लेयर की सिक्योरिटी होती है। एसपीजी कमांडो में भी कई लेयर होते हैं, कुछ होते हैं जो केवल प्रोटेक्शन देते हैं, कुछ हमला भी करते हैं। हमारे एसपीजी कमांडो के पास जब भी प्राइम मिनिस्टर चलेंगे देखिएगा इस तरह से बैग लेके लोग चलते रहते हैं, कुछ कमांडो बैग लिए रहते हैं। अब देखेंगे इनके पास हथियार नहीं रहते हैं, और ये जो बैग लिए रहेंगे हमेशा प्राइम मिनिस्टर के पास ही खड़े रहते हैं। ये बैग नहीं है, ये एक्चुअली बुलेट प्रूफ है। जब भी अटैक होगा तो ये बैग इस तरह से खुल जाता है, कई लेयर में ये खुल जाता है और ये बुलेट प्रूफ होता है। इसको लेके हम हमारे प्राइम मिनिस्टर को चारों ओर से घेर लिया जाता है ताकि बुलेट्स ना लगे। ये जरूरी भी है, हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर है, उनकी सिक्योरिटी में कहीं भी कमी नहीं होनी चाहिए। अब हुआ क्या, दिल्ली से वो पंजाब गए। पंजाब एक्चुअली पाकिस्तान से एकदम करीब है, बॉर्डर ही बनाता है। तो पंजाब में यहाँ पर है फिरोजपुर, आप देखिए पाकिस्तान से एकदम सट के है यहाँ पर। तो यहाँ जब गया भटिंडा एयरपोर्ट पर उतर गया। भटिंडा एशिया की सबसे बड़ी सैनिक छावनी है, बहुत ज्यादा वहाँ लगभग डेढ़ लाख फौजी रहते हैं वहाँ पे। तो भटिंडा के बाद भटिंडा तो जहाज से लैंड किए, उसके बाद हेलीकॉप्टर से जाना था, मौसम खराब था, इस वजह से ये इन्हें सड़क से जाना पड़ा। यहीं से गलतियां चालू होना चालू हुई। एक एक करके गलती समझते हैं। सौ किलोमीटर लंबी सड़क को क्लियर कराने की जिम्मेदारी पंजाब पुलिस की थी। सड़क से जाने का रास्ता पहले से तय नहीं था, अचानक मौसम खराब हुआ और हेलीकॉप्टर कैंसिल हुआ, जिस वजह से हुआ। अमूमन इस रास्ते पे ढाई घंटे लगते हैं, सौ किलोमीटर के सफर में लगभग ढाई घंटे लगते हैं। महज तीन घंटे के सूचना पर इसे खाली करा लिया गया। इस पे एसपीजी को सवाल उठाना चाहिए कि जहां ढाई घंटे लगते हैं, सौ किलोमीटर लंबा है, इस पे आप इतना जल्दी क्लियरेंस कैसे दे सकते हैं यहाँ पर? तो यहाँ एसपीजी को आपत्ति जताना चाहिए और यहाँ पे पंजाब पुलिस के डीजीपी को साथ रहना चाहिए, लेकिन वो वहाँ उपलब्ध नहीं थे। ये गलती थी, वहाँ पे उन लोग को एक्सेप्ट करना चाहिए। यहाँ पर इन लोग से ये गलती हुई है। यहाँ पर कॉन्वे सबसे ठीक ठाक चल रहा था। अगली गलती देखिए क्या होती है, जब भी राष्ट्रपति प्रधानमंत्री का काफिला जाता है तो उनकी गाड़ियों में एक बहुत बड़ी संख्या होती है, पच्चीस से चालीस गाड़ियां रहती हैं। ये गाड़ियों का एक ग्रुप रहता है, लेकिन इन गाड़ियों के ग्रुप के आगे पांच सात गाड़ियां चलती हैं जिसे हम पायलट कहते हैं, पायलट गाड़ी कहते हैं। उसमें सबसे आगे एक बाइक वाला रहेगा, देखिएगा इसमें ये देखते रहता है कि सब कुछ कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद एक पुलिस की जिप्सी रहती है, इसे हम लोग रूट क्लियरिंग पार्टी कहते हैं। ये पांच छह की ग्रुप में रहते हैं सब, और जो मेन काफिला उससे ये तीन चार किलोमीटर आगे होते हैं, ताकि ये पहले ही देख लेते हैं कि कोई गड़बड़ी तो नहीं है। तो जो रूट क्लियरिंग पार्टी थी, जो पायलट गाड़ी थी, इनको दिखा ही नहीं। इन लोग की लापरवाही देखिए, इन लोग को नहीं दिखा कि सामने ट्रैक्टर लगाया गया है, रास्ता जाम है। कैसे ये लोग यही रास्ता बताते रहते हैं, वायरलेस पे पीछे कांटेक्ट में रहते हैं। जो मेन काफिला होता है हमारे प्राइम मिनिस्टर का, वो पीछे रहता है तीन चार किलोमीटर, और ये वायरलेस पे रहते हैं कि ऑल ऑल क्लियर, हर किलोमीटर पे ये बताते रहते हैं कोई दिक्कत नहीं है, कुछ भीड़ है यहाँ है, बाकी सब क्लियर। इन लोग को नहीं दिखा कि किसान ट्रैक्टर लेके एक सड़क के किनारे आए हैं, तो इन लोग की भी गलती है, पहले पायलट क्लियरेंस दिया कैसे गया और सड़क पर फंस कैसे गया। तो यहाँ पे भी एक गलती हुई जो पुलिस की गलती थी। अब तक जो गलती बताई ये सारी पुलिस की थी। अब एसपीजी से कहाँ कहाँ मिस्टेक हुआ उसको हम समझते हैं। स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप बहुत बेहतरीन है, उनके अरुण कुमार सिन्हा, ए के सिन्हा जी हैं, चीफ हैं, अभी आईपीएस अधिकारी हैं, ये बहुत हायर रैंक होता है। कितना बड़ा ये लोग बेवकूफी किए हैं जरा सोचिए। पीएम का काफिला लगभग आधे घंटे बीस से तीस मिनट फ्लाईओवर पे रोका है लोग। ये लोग बुद्धि देखिए ये लोग का, मतलब पुल पे रोक दिए हैं प्राइम मिनिस्टर को। क्यों? तो भैया पुलवा आगे से जाम है। अच्छा ये बताओ, अगर पीछे से जाम कर देता तो, तो पुलवे पर अटक जाता। अरे भैया अगर आपको 20 मिनट रोकना था, आपको लग रहा था जाम है, तो थोड़ा सा पीछे आके रुकते हैं, पुलवा पे चढ़ के काहे लिए रोके हैं? फ्लाई ओवर पे हमारे प्रधानमंत्री को रोक देंगे भाई। ये एनएसजी एसपीजी से सवाल होना चाहिए कि, और ये प्रोटोकॉल में लिखना चाहिए, History में जो Defense है उसमें पढ़ाना चाहिए कि किसी भी प्राइम मिनिस्टर, राष्ट्रपति या वीवीआईपी को फ्लाईओवर पे नहीं रोक सकते। यहाँ आप 20 मिनट रोक दिए, अगर दोनों ओर से प्रदर्शनकारी के रूप में कोई और अभी आ जाता, क्योंकि ये बॉर्डर से एकदम महज 20 किलोमीटर यहाँ से पाकिस्तान आ जाता है, पाकिस्तान की सीमा चालू हो जाती है, तो काफी करीब है। और नीचे से अगर फ्लाईओवर को उड़ा देता सब कोई आईडी या विस्फोटक लगा के, तो सारा काफिला नीचे चलाता है यहाँ पे। ऐसा ऐसा तो दिमाग लगा रहे हैं लोग। भाई आप थोड़ा सा पीछे हट जाते, सड़क पे रहते, कभी कुछ होता तो भाग तो सकते थे इधर उधर, फ्लाईओवर दोनों ओर से जाम हो जाता, कहाँ जाते हैं आप लोग? यहाँ पे गलती एसपीजी की थी, यहाँ पर आप लोग को जवाब देना चाहिए, हम लोग तो भाई बताते हैं कहाँ गलती। दूसरी गलती, फ्लाईओवर पे जब हमारे प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि हम जिंदा वापस आ गए, मतलब सिचुएशन क्रिटिकल हुई होगी वहां पर, तभी वो ऐसा स्टेटमेंट दे रहे हैं। जब इतना स्टेटमेंट हो गया और आपको वापस लेके आना है तो आप आधा घंटा बाद लेके आइएगा जी। एसपीजी वाले लोग आप जवाब दीजिए कि हमारे प्राइम मिनिस्टर अंदर बैठे हुए हैं यहाँ पर, अब देखिए हल्का सा मास्क दिख रहा होगा आपको, जब यू टर्न लेना है देखिए कि आगे किसान है, इंटेलिजेंस रिपोर्ट आपको पहले से पता होगी, माहौल देख लीजिए क्या है क्या नहीं, तुरंत लेके हटिए, दो से तीन मिनट हो गया, हाँ भाई खत्म, कैंसिल हुआ रैली, कैंसिल हुआ प्रोग्राम, हम वापस लेके आएंगे। तो एसपीजी हमारे प्रधानमंत्री को आधा घंटा रोक के रखेगी, यहाँ एसपीजी को भी जवाब देना पड़ेगा कि आप आधा घंटा का लिए रोक के रखे, वापस तुरंत लेके आना चाहिए। अगली गलती सुनिए ध्यान से, गृह मंत्रालय के अंडर में आता है खुफिया एजेंसी इंटेलिजेंस ब्यूरो, और गृह मंत्रालय है और हमारे अजीत डोभाल साहब, इनकी योग्यता पे तो कोई शक नहीं है, लेकिन इंटेलिजेंस ब्यूरो और रॉ रॉ तो खैर बाहर में काम करती है, लेकिन यहाँ जिम्मेदारी टोटल इंटेलिजेंस ब्यूरो। ये इंटेलिजेंस ब्यूरो को ये पता होना चाहिए कि जब जहाज हवाई मार्ग से मार्ग जब कैंसिल हुआ है तो जो रास्ता जा रहा है वो ग्रामीण मालवा होके जा रहा है भटिंडा के लिए, भटिंडा से ग्रामीण मालवा होते हुए ये हुसैनी वाला और फिरोजपुर जा रहा है, और ग्रामीण मालवा का जो क्षेत्र है वो एकदम हॉट पॉइंट बना हुआ है प्रदर्शनकारी के लिए। तो इंटेलिजेंस ब्यूरो ने कैसे क्लियरेंस दे दिया कि अभी देख रहे हैं इतना बड़ा प्रोटेस्ट हुआ था, इतना बड़ा भीषण कई घटनाएं हुई, अभी ए, किसानों में भी कुछ रोष था जो लखीमपुर की घटना को लेकर ये सब, तो इंटेलिजेंस ब्यूरो को क्लियरेंस कैसे दे दिया कि भैया उस रूट से ले जा रहे हो जहां प्रदर्शन का केंद्र बना हुआ है, वो भी हमारे प्रधानमंत्री को। प्रधानमंत्री देश का होता है, किसी पार्टी का नहीं होता है, तो देश सर्वोपरि होना चाहिए। तो इंटेलिजेंस ब्यूरो का भी यहाँ फेल्योर है, सबको जवाब देना चाहिए यहाँ पर, लेकिन मीडिया वाले ये सब सवाल तो पूछेंगे नहीं। हालांकि प्रधानमंत्री जब वापस आए तो उन्होंने हमारे प्रेसिडेंट साहब से भी मुलाकात किया। अब इस पर अटकलें ये भी लगाई जा रही है कि आर्टिकल तीन सौ छप्पन लगा के राष्ट्रपति शासन यानी राजकीय आपात स्टेट इमरजेंसी लगाई जाएगी। हालांकि ये इतना आसान नहीं है, और लगा देता तो भी ठीक है था, इलेक्शन होने वाला है, प्रेसिडेंट रूल रहने के बाद थोड़ा सा ठीक ठाक से रहता। हालांकि ये बहुत वर्स्ट कंडीशन में ही ये इसे लगाया जा सकता है। गृह मंत्रालय ने भी पंजाब सरकार से मांगा है कि आखिर ऐसी क्या गलती थी कि मुख्यमंत्री वहां से रिसीव करने नहीं आए। तो मुख्यमंत्री का अपना कहना है कि कोरोना प्रोटोकॉल को लेकर जूम में थे, रैली भले करेंगे लोग, वहां कोरोना प्रोटोकॉल नहीं लगेगा, लेकिन प्रधानमंत्री के लिए कोरोना प्रोटोकॉल लगेगा। दूसरा कि मुख्यमंत्री को छोड़ो हटाओ भैया, तुम आए चाहे ना आए, राजनीतिक मैटर है, लेकिन उस राज्य के डीजीपी को कि प्रधानमंत्री के काफिले में सबसे आगे रहना पड़ता है, और डीजीपी जहां रहेगा पुलिस प्रशासन ऐसे ही रहेगी, क्योंकि किसी भी राज्य का सबसे बड़ा हेड होता है DGP, director general of police.
राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के काफिले में डीजीपी नहीं थे, ये तो एकदम सरासर गलत है। तो पंजाब पुलिस को इस पर जवाब देना चाहिए। हालांकि गृह मंत्रालय ने इन लोगों से जवाब तलब किया है कि आप लोग वहां पर डीजीपी उपलब्ध क्यों नहीं थे। लेकिन लौटते समय जो कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री ने किसी अधिकारी को कहा कि अपने मुख्यमंत्री को thanks कहना कि हम जिंदा वापस आ गए, ये स्टेटमेंट थोड़ा सा अलग है। देखिए, अगर ये स्टेटमेंट केवल हिंदुस्तान के लोग सुन रहे हैं, ये स्टेटमेंट केवल भारत तक रह जाए तब तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जरा सोचिए, एक विदेशी मीडिया जब इसे सुनेगी तो क्या सोचेगी कि कोई प्रधानमंत्री अपने देश में कह रहा है कि हम सुरक्षित जिंदा वापस आ गए। आप ये बोल सकते थे प्रधानमंत्री के कार्यालय के जो भी अधिकारी हैं कि हम सुरक्षित वापस आ गए, लेकिन जो होता है ना कि जिंदा वापस आ जाए, काफी हार्ड वर्ड हो जाता है ये कि मतलब आपने ऐसा बोल रहे हैं, क्योंकि देश आप ही का है। अल्टीमेटली आप कहीं भी जाते हैं तो हमारे प्रधानमंत्री से ही हमारी पहचान होती है। कोई राज्य के मुख्यमंत्री को नहीं जानता है, किसी को नहीं पता कि अमेरिका के पचास राज्यों में किसी एक राज्य का मुख्यमंत्री का नाम, सब वहां जो बाइडन को जानते हैं। अगर मान के चलिए पुतिन कहते हैं कि बहुत धन्यवाद कहते हैं उस राज्य के मुख्यमंत्री को कि हम जिंदा वापस आ गए, तो भारत के लोग क्या सोचेंगे? आपको जानकर ताज्जुब होगा, चीन का राष्ट्रपति शी जिनपिंग पिछले दो साल से कहीं नहीं गया है, क्योंकि वहां गृह युद्ध का माहौल चल रहा है, लेकिन उसकी मीडिया ने इसको छुपा के रखा है। उसके प्रधानमंत्री वर्चुअल मीटिंग में जाते हैं, अभी तक कहीं दो साल से बाहर नहीं निकला क्योंकि आंतरिक कलह चल रहा है। तो ये जो स्टेटमेंट है अगर इंडिया तक में है तो कोई दिक्कत नहीं, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन खुद से सोच के देखिए जो बाहरी मीडिया, ये इंटरनेशनल जो लीडर हैं, ये क्या सोचेंगे? क्योंकि जब ये लोग भी भारत में आते हैं ना तो इन लोगों की भी सिक्योरिटी एसपीजी और एनएसजी कमांडो ही करती है। तो कल को ये सब भी कहेगा सब भैया तो आप आप अपने कह रहे हैं कि हम जिंदा वापस आ गए, तो विदेश में थोड़ी सी छवि खराब होगी। खुद हमारे प्रधानमंत्री कहते हैं इतने दिलेर हैं, आप दिलेरी की बात कहते हैं, बिना बताए 2015 में नवाज शरीफ की पोती की शादी में गए थे। हमारा सबसे बड़का दुश्मन, जहां से कभी हमारी दोस्ती की कोई उम्मीद नहीं रहती थी, पाकिस्तान, हमेशा कभी टेररिस्ट अटैक, कभी कश्मीर का इशू, वहां हमारे प्रधानमंत्री देखिए यहाँ पे 2015 में नवाज शरीफ की पोती की जब शादी थी, ग्रैंड डॉटर की, बिना बताए चले गए थे अफगानिस्तान दौरे पे, वहां से अचानक चले आए वहां पर। तो वहां पे इन्होंने नहीं कहा कि हम जिंदा वापस आ गए, जबकि जब वहां पे प्रधानमंत्री जब गए थे 2015 में, हम लोग न्यूज देखे लोग तो धक धक कर रहा था, अरे भैया बिना बताए गए हो वही वहां जगह पे। क्योंकि काफी मोदी जी जो है पाकिस्तान को लेकर पीओके के लोग काफी हार्ड डिसीजन लेते हैं, तो थोड़ा सा आदमी को भी रहता है कि हमारा प्रधानमंत्री दुश्मन के घर में गया है। और वो भी जो गए थे ना, भारत के हेलीकॉप्टर नहीं था, नवाज शरीफ के अपने हेलीकॉप्टर में बैठ के गए थे, पता नहीं पाकिस्तानी हेलीकॉप्टर चाइना से खरीदा था, क्या होता क्या नहीं। तो वहां पे ये स्टेटमेंट नहीं था, ऐसा नहीं होता, कह देना चाहिए था कि हाँ सिक्योरिटी में बहुत ग्लिच हुआ, सिक्योरिटी में ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन एक होता है ना जिंदा वापस आना, वो भी प्रधानमंत्री के मुंह से थोड़ा सा ऑकवर्ड सा लगने लगता है, भैया तब हम लोग कहाँ जाएंगे भाई। प्रधानमंत्री के ऊपर हर महीने पचास करोड़ रुपए खर्च होते हैं सिक्योरिटी में, एक दिन में एक करोड़ साठ लाख पर दिन का खर्चा है अगर ये दिल्ली में बैठे हैं तो, और बाहर जाएंगे तो प्रतिदिन दो से ढाई करोड़ रुपए खर्च लगेगा। तो दो करोड़ रुपए प्रतिदिन का खर्च के आधार पर अगर ऐसा स्टेटमेंट आता है तो फिर एसपीजी को सोचना चाहिए भैया आप किस तरह की सिक्योरिटी दे रहे हैं कि प्रधानमंत्री करें। और ऐसा नहीं है कि केवल पहली बार जाम में फंसे, 2017 में नोएडा मेट्रो के उद्घाटन में खूब हमारे प्रधानमंत्री जाम में फंस गए थे, तो उस समय कुछ अधिकारियों को ट्रैफिक के सस्पेंड भी किया गया था। दो बार फंसे थे 2018 में, समझ में गया कि नहीं। अब देखिए यहाँ पर पब्लिक है और ये हमारे प्राइम मिनिस्टर है। यहाँ से भी तो कुछ अगर अनहोनी रहना रहेगा तो यहाँ से भी हो सकता है। यहाँ पे अब यहीं पे देख लीजिए, यहाँ हमारे नितिन गडकरी साहब हैं, सड़क परिवहन मंत्री, यहाँ प्राइम मिनिस्टर, यहाँ पे पब्लिक इतनी ज़्यादा, यहाँ पे भी इतना नहीं है, सिक्योरिटी बहुत सजग रहती है। अब वो जमाना नहीं है इंदिरा गांधी वाला या फिर राजीव गांधी वाला, लेकिन फिर भी देश के प्रधानमंत्री की सुरक्षा के साथ ऐसा खिलवाड़ अच्छी बात नहीं है। जो भी है गलत है उसको सजा देनी चाहिए और रूल बुक में इसको रखना चाहिए कि कभी किसी फ्लाईओवर पे आधा घंटा तक किसी प्रधानमंत्री को वेट नहीं कराना चाहिए। और दोनों लोग से प्रदर्शनकारियों को भी दूर रखना चाहिए हमारे काफिले से। बताइए, महज कुछ दूरी पर थे प्रदर्शनकारी, वहां से दिख रहे थे, और जो उनके समर्थक हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर के, उन लोगों को भी कहते हैं कि तू लोग भैया काहे लिए उतना पास चलाया। यहाँ देखिए ये एसपीजी खड़ा है, ये हमारे प्रधानमंत्री की गाड़ी है, इसमें बैठे हुए हैं, ये उनके समर्थक है। तो भैया समर्थक लोग तुम भी दूर रहो, वरना तुम्हारे भेष में कोई भी आ सकता है, और विरोध वाले भी तुम भी दूर रहो। और इस पे हम लोग को लेसन लेना चाहिए। हम तो कहते हैं ना एक चीज कि देश में जब तक जितना बार इलेक्शन होगा ना, कुछ ना कुछ तांडव होगा। आप देखिए बंगाल इलेक्शन में हुआ था, कितना वायलेंस हुआ। जब जब इलेक्शन होगा तब तब ऐसा होता रहता। हम तो कहते हैं कि इलेक्शन एक ही साथ होना चाहिए, स्टेट का भी और सेंट्रल का भी। जैसे 2019 में इलेक्शन हुआ तो जब लोग वोट डालने गए उसी समय वो सीएम का भी चुनाव करा लेते हैं, एक ही कमरे में दो ठो ईवीएम मशीन लगा देते। बार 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 इलेक्शन कराने पे हमारे जो नेताओं को काम करना चाहिए वो भी नहीं करते हैं। हर तीन चार महीना का गैप दे के इलेक्शन में बिजी हो जाते हैं। अब जैसे 2024 में इलेक्शन होना है तो 2024 में ही क्या कर दीजिए भैया, आप एक ही साथ राज्यों का भी इलेक्शन करा लीजिए। ईवीएम जो मशीन होती है, ईवीएम मशीन यहाँ पे दो ठो लगा दीजिएगा। हाँ भैया पीएम वाला चुनाव है लोकसभा का दे दीजिए, या सीएम वाला चुनाव है दोनों वोट दीजिए, एक साथ खत्म करके बैलेंस कीजिए। इससे साठ हजार करोड़ रुपए की बचत होगी। राज्यों के चुनाव में साठ हजार करोड़ रुपए का खर्चा होता है। इस पैसे से सारे किसानों का कर्जा माफ किया जा सकता था। एक बहुत बड़ी समस्या खत्म होती थी। आपको क्या लगता है कि सेंट्रल और स्टेट दोनों का इलेक्शन एक साथ होना चाहिए कि नहीं? बार बार हम कब तक लड़ते रहेंगे, एक दूसरे के नाम पे, पार्टियों के नाम पे लड़ेंगे, कभी मजहब के नाम पे लड़ेंगे, कभी जाति के नाम पे लड़ेंगे, कभी पढ़ाई लिखाई की बात होती तो भैया पाँच साल में एक बार लड़ लो, फिर मिलजुल के रहो अच्छे से। सेंट्रल वाले भी पूरा काम करते रहे, आधा समय तो चुनाव में बिजी रहता है। खैर जो भी हुआ गलत हुआ, प्राइम मिनिस्टर के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए। हम लोग को भाई जहाँ जहाँ गलती हुई वो वो हम बताएं, कौन गुनहगार है उसको सजा देना सेंट्रल का काम है, सेंट्रल अच्छे से करेगी। आई होप आप समझ गए होंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।